हाय एवरीवन, क्या आपने Pregnancy में ऐसा फील करा है कि आपके विजाइना में बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज आता है, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा वेटनेस फील होती है? ऐसा क्यों होता है? बहुत सारे पेशेंट्स डर जाते हैं कि ये जो White Discharge आ रहा है, जो वेटनेस है, कहीं ये पानी तो नहीं, पानी की थैली तो नहीं फट गई है। और ये वेटनेस आपको सेवन्थ एट्थ मंथ में नहीं, उससे पहले से शुरू हो जाती है। विजाइनल डिस्चार्ज पे मेरे काफ़ी वीडियोस आ चुके हैं। इसको हम अगर ढूंढेंगे चैनल पे vaginal discharge doctor Sonal Parihar करके आप ढूंढेंगे तो आपको चार पांच अलग अलग टाइप के वीडियोस मिलेंगे कि विजाइनल डिस्चार्ज नॉर्मल क्या होता है, एबनॉर्मल क्या होता है, छोटे बच्चों में क्यों होता है, टीन एज बच्चे लड़कियों में क्यों होता है, और जो बड़ी हो जाती हैं, जो रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप की लेडीज़ है उनमें क्यों होता है। आज हम डिस्कस करेंगे कि Pregnancy में White Discharge क्यों होता है, कब आपको घबराने की जरूरत है, कब आपको डॉक्टर के पास जाना है। सो गाइज, अगर आप फिजियोलॉजी समझें तो आपकी जो बच्चादानी है और जो सर्विक्स है, यानी कि बच्चेदानी का मुंह है और नीचे वजाइना है, ये क्या करते हैं, जब बच्चा पेट में आता है तो इनको बच्चे को प्रोटेक्ट करना होता है। सबसे पहले तो जैसे ही भ्रूण यूट्रस में आता है, बच्चा पेट में आता है, आपका सारा ब्लड सप्लाई, आपका जो हार्ट है वो मैक्सिमम ब्लड सप्लाई आपके यूट्रस की तरफ फेंकता है। इसीलिए बहुत सारे लोगों को उस समय थोड़े चक्कर से आते हैं, नींद आती है, सुस्ती आती है, नीचे भारी भारी लगता है, स्पेशली शुरू के दो तीन महीने, स्पेशली उन लोगों में जिनकी पहली Pregnancy है। पहली Pregnancy में आपको सुस्ती, नींद आना, थकान लगना और पूरे टाइम पेट में एक भारीपन लगना बड़ा नॉर्मल है। वो इसीलिए होता है क्योंकि आपके हार्ट को पता है, आपकी बॉडी को पता है कि आपके अंदर एक बच्चा आ चुका है, तो सारा ब्लड यूट्रस की तरफ फेंकते हैं जिससे बच्चे की ग्रोथ हो, आवल बने, बच्चे को पोषण मिले। तो आपके ब्रेन को प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं मिलती, इसलिए आपको नींद आती है, दिन भर सुस्ती आती, चक्कर आता है और इसीलिए आपको नीचे भारीपन रहता है। अब यही कारण है, क्योंकि आपकी ब्लड सप्लाई बढ़ गई, तो यही कारण है कि आपका जो डिस्चार्ज है, जो विजाइनल डिस्चार्ज है, जो कि कुछ भी नहीं होता, सिर्फ जो ब्लड होता है, जो प्लाज्मा होता है, उसको छलनी छलनी करके जो सेल्स होते हैं वहाँ से थोड़ा थोड़ा लिक्विड निकलता है। इसको हम अपनी मेडिकल लैंग्वेज में ट्रांसुडेशन बोलते हैं। ट्रांसुडेशन यानी कि जहाँ भी फ्लूइड जा रहा है, जैसे आप देखते हैं ना ग्लास में आप पानी रखते हैं, थोड़ा सा पानी स्टील के ग्लास के बाहर कंडेंस हो जाता है। सिमिलरली विजाइनल फ्लूइड हो गया, सर्वाइकल फ्लूइड हो गया, जहाँ पर ब्लड सप्लाई ज़्यादा है वहाँ पर कुछ फ्लूइड जो है वो वॉल से निकल के, दीवार से निकल के बाहर की तरफ आ जाता है। इसको बोलते हैं ट्रांसुडेशन। तो क्योंकि आपका यूट्रस बढ़ रहा है, आपके बच्चेदानी के मुंह का साइज़ बढ़ रहा है, आपके विजाइना के अंदर ब्लड सप्लाई बढ़ रही है, वो भी एक्सपैंड हो रही है, इस वजह से आपको वेटनेस फील होती है। जिन लेडीज़ को शुरू से White Discharge ज़्यादा बनता है, जो कि नॉर्मल डिस्चार्ज होता है, यानी कि फॉर एग्जांपल आपकी बच्चेदानी का मुंह मोटा है, हैवी है, हाइपरट्रॉफिक है, या फिर जैसे आपको किसी किसी को पसीना ज़्यादा आता है, किसी किसी को White Discharge ज़्यादा बनता है, किसी किसी को ओवुलेशन के समय ज़्यादा डिस्चार्ज आता है। तो अगर आपकी बॉडी की टेंडेंसी है ज़्यादा White Discharge बनाने की, तो वो डिस्चार्ज Pregnancy में ज़्यादा बनेगा, क्योंकि अब आप और एक्सपैंड कर रही है। ठीक है, पहला कारण तो हो गया ट्रांसुडेशन। दूसरा कारण होता है कि क्योंकि बॉडी विजाइनल डिस्चार्ज के थ्रू आपके सारे जर्म्स बाहर निकालती है। ये मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में बताया था कि विजाइना का ये काम होता है कि आपका जो भी अंदर आ, क्योंकि रास्ता खुला हुआ है तो कोई भी बैक्टीरिया अंदर जा सकता है। तो कोई भी बैक्टीरिया को अंदर ना जाने देने के लिए ये फ्लूइड काम करता है फ्लशिंग का, यानी कि आपकी जो पूरी बर्थ कनाल है, यूट्रस, सर्विक्स एंड विजाइना, उसको फ्लश आउट कर देता है। तो कोई भी ऑर्गेनिज्म, कोई भी कीटाणु, बैक्टीरिया आपके यूट्रस के अंदर ना चला जाए, इस वजह से विजाइनल डिस्चार्ज होता है। तो Pregnancy में क्योंकि ऑलरेडी बच्चा पेट में आ गया है तो बॉडी विजाइनल डिस्चार्ज बढ़ा देती है, जिससे जितने बैक्टीरिया विजाइना में ग्रो कर रहे हैं वो किसी भी तरह से ऊपर ना चले जाएं और बच्चे को हार्म ना करें। ठीक है, तो दूसरा कारण हो गया फ्लशिंग। तीसरा कारण तीसरा कारण होता है जो बर्थ कनाल है वो यूट्रस के अंदर है। जैसे कि आप ये फोटो में देख सकते हैं, ये बच्चा पूरा फ्लूइड से सराउंडेड है, यानी कि आपके बच्चे के चारों तरफ कुशन है, पानी का कुशन है। बहुत से लोग कहते हैं ना मैडम उल्टा सोऊंगी या टेढ़ा सोऊंगी या आ, कुछ हो जाएगा, जरा सा चोट लगेगी तो बच्चे को तो कुछ नहीं हो गया। बच्चा डायरेक्टली आपकी स्किन के नीचे नहीं है, बच्चा बहुत अंदर है। आपकी स्किन है, फैट है, मसल है, फिर आपकी शीथ आती है, फिर आपकी बच्चेदानी की दीवार आती है, उसके अंदर पानी आता है, फिर जाके बच्चा आता है। तो, तो मल्टीपल लेयर्स के अंदर बच्चा होता है। तो इस बच्चे को प्रोटेक्ट करने के लिए जो बच्चेदानी का मुंह है, जिसको हम सर्विक्स बोलते हैं, वो पहली बात तो पूरा बंद होता है, स्पेशली जो पहली बार प्रेग्नेंट है पूरी तरह से बंद होता है। जो सेकंड या थर्ड टाइम प्रेग्नेंट है, जिनकी पहले नॉर्मल डिलीवरी हुई है, उनके बच्चेदानी का मुंह थोड़ा सा खुला हुआ होता है, थोड़ा फैला हुआ होता है, ठीक है। बट इस रास्ते के अंदर कोई भी कीटाणु ना जाए, उसके लिए एक बहुत ही थिक सर्वाइकल म्यूकस प्लग होता है, जो कि आप ये फोटो में देख सकते हैं। एकदम थिक म्यूकस प्लग होता है जो कि इस बच्चे को पूरा सील करके रखता है बाहर के एनवायरनमेंट से। ये प्लग तब निकलता है जब आप लेबर पेन्स की तरफ जा रही हैं, जब आपको प्रॉपर लेबर पेन स्टार्ट हो रहे हैं तो आपने देखा होगा आपका हल्का सा ब्लडी शो होता है, यानी कि हल्का सा ब्लड मिक्स डिस्चार्ज आता है। इसको हम अपनी लैंग्वेज में शो बोलते हैं, एस एच ओ डब्ल्यू। और ये तब होता है जब ये बच्चेदानी का मुंह खुलना शुरू होता है, तब ये सर्वाइकल म्यूकस बाहर आता है और उसकी वजह से ब्लीडिंग होती है। तो ये जो आपको शो आ रहा है ये कुछ भी नहीं है, सर्वाइकल म्यूकस प्लग निकल गया। प्लग इसलिए निकल गया क्योंकि अब आपके बच्चेदानी का मुंह फैलना शुरू हो गया, बच्चा नीचे आ रहा है और कहीं ना कहीं जाके आगे आपकी मेम्ब्रेन्स भी रप्चर हो जाएंगी। तो ये दो तीन कारण होते हैं कि विजाइनल डिस्चार्ज Pregnancy में थोड़ा बढ़ जाता है। अब कौन सा नॉर्मल है, कौन सा एबनॉर्मल है? नॉर्मल विजाइनल डिस्चार्ज एकदम कलरलेस होता है, उसमें कोई स्मेल नहीं होती, हल्की सी आपकी खुद की बॉडी की स्मेल हो सकती है, स्वेट स्मेल्स हो सकते हैं, क्योंकि अगर आप मोटे हैं Pregnancy में वैसे ही वेट गेन हो जाता है, स्पेशली अगर आपके कपड़े आप किस तरह के पहन रहे हो, कहाँ रह रहे हो, अगर बहुत ज़्यादा गर्मी है तो थोड़ा बहुत बॉडी स्मेल की वजह से हल्का सा ओडर, हल्का सा स्मेल आ सकता है। बट अदरवाइज विजाइनल डिस्चार्ज जो नॉर्मल होता है दैट इज़ कलरलेस, हल्का सा येलोइश टिंज आपकी अंडरगारमेंट्स में हो सकता है, जो कि मैं पहले एक वीडियो में बता चुकी हूँ। विजाइनल डिस्चार्ज हमेशा एसिडिक होता है, आपकी जो विजाइना है उसका पीएच हमेशा सिक्स से लो होता है, फोर टू फाइव के बीच में होता है। Pregnancy में तो और लो हो जाता है, बहुत ज़्यादा एसिडिक हो जाता है। एसिडिक इसीलिए क्योंकि ये नहीं चाहता कि ज़्यादा बैक्टीरिया ग्रो करे।
कुछ ही बैक्टीरिया इसमें ग्रो कर पाते हैं जो कि एसिडिक एनवायरनमेंट में ज़िंदा रह पाते हैं। तो क्योंकि एसिडिक होता है तो आपकी यूजीज जो है अंडरगारमेंट्स में येलोइश स्टेनिंग हो सकती है, बट नॉर्मली एक नॉर्मल विजाइनल डिस्चार्ज कलरलेस होता है, पेन नहीं होना चाहिए आपको, खुजली इचिंग नहीं होनी चाहिए, बर्निंग सेंसेशन नहीं होना चाहिए और उसमें कोई भी स्मेल नहीं होनी चाहिए। ठीक है, एबनॉर्मल तब होगा जब आपको इचिंग होगी, जब आपको रेडनेस हो जाएगी, आपको लगेगा कि मुझे बहुत ज़्यादा इचिंग की वजह से नीचे जलन हो रही है, तब आपको डॉक्टर को दिखाना है। And most common infection vaginal infection जो कि Pregnancy में होता है, जिसकी वजह से आपको थिक कर्डी वाइट, एकदम दही फटे हुए दही जैसा डिस्चार्ज आता है, वो होता है फंगल इन्फेक्शन यानी कि कैंडिडल इन्फेक्शन। ये आपके डॉक्टर आपको देख के बताएंगे कि आपको ये इन्फेक्शन हुआ है। Pregnancy में क्यों कॉमन है? क्योंकि Pregnancy में फंगस को ग्रो करने के लिए काफ़ी जगह मिल जाती है। जगह इसलिए मिलती है क्योंकि आप मोटी हो रही हैं, प्लस अंदर एसिडिक एनवायरनमेंट में खूब सारा ग्लूकोज होता है वेजाइना में, वहाँ फंगस ग्रो करता है, प्लस आपकी इम्यूनिटी लो हो रही है, आप की जो बॉडी की ताकत है इन्फेक्शन से लड़ने की वो कम हो रही है, इसलिए ये इन्फेक्शन वहाँ हो सकता है। Pregnancy में और कोई इन्फेक्शन ज़्यादातर होता नहीं है। अगर आपको जरा से भी कोई सिम्टम्स है, कलर आ रहा है, उसमें ब्राउनिश कलर आ रहा है, रेडिश कलर आ रहा है, ग्रीनिश कलर आ रहा है, बहुत ज़्यादा येलो है, इचिंग है, बर्निंग है, साथ में यूरिन में भी जलन हो रही है, तो आप डॉक्टर को दिखाइए, वरना नॉर्मल विजाइनल डिस्चार्ज बिल्कुल भी कोई डरने की बात नहीं है। ये नॉर्मल Pregnancy के सिम्टम्स है और ये पूरी तरह से फिजियोलॉजिकल डिस्चार्ज होता है जो कि आपकी बॉडी के रेजिस्टेंस आपके बच्चे को बचाने के लिए होता है। ठीक है, तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।